हेलो एवरीवन, चलिए आज हम बताने वाले हैं दोस्तों कि अगर आप क्लास एट से अभी पढ़ के निकले हैं और आप क्लास नाइन्थ में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो अभी Bihar Board का क्लास नाइन्थ का रजिस्ट्रेशन दोस्तों स्टार्ट हो चुका है। तो मैं उसके बारे में आज बताने वाला हूँ कि आप उसका FORM कैसे भर सकते हैं। जो भी आप रजिस्ट्रेशन नाइन्थ में कराएंगे उसके लिए एक FORM भरा जाएगा आपको, तो उस FORM को आपको फिल करना है, ठीक है, ऑफलाइन फिल करना है। उसके बाद FORM को फिल करने के बाद आपको स्कूल में जमा करना है। तो मैं देखिए यहाँ पे ये FORM को दोस्तों यहाँ पे लेके हूँ, ठीक हूँ, दो पेज का ये आपको FORM मिलेगा। देखिए ये पहला पेज हो गया, नीचे आपको दूसरा पेज मिलेगा, ठीक है। जो भी स्टूडेंट क्लास नाइन्थ में इस बार 2025 में एग्ज़ाम देने के लिए नाइन्थ में रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये FORM है, ठीक है। जो भी अभी इस बार 2023 में जिसका अभी नाइन्थ में रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, उसके बाद 24 पढ़ेंगे, उसके बाद 25 में एग्ज़ाम देंगे। तो इसके लिए दोस्तों नाइन्थ का पहले Registration FORM भरना होगा। तो FORM को कैसे भरा जाएगा मैं आपको ये पूरा डिटेल्स में बताऊंगा एक एक करके। तो आपको वीडियोस को पूरा ध्यान से देखना है ताकि आपको किसी भी तरीके का प्रॉब्लम ना हो FORM भरने में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये FORM को आपको अपने स्कूल से ले लेना है या फिर आपको किसी साइबर कैफ़े से प्रिंट करवा लेना है। प्रिंट करवाने के बाद आपको देख पा रहे हैं यहाँ पे बिहार स्कूल ऊपर में लिखा रहा है Bihar school examination board Patna, ठीक है। Online registration permission application form for the secondary exam, यानी कि ये टेंथ के लिए भरा जा रहा है, यानी कि नाइन्थ में रजिस्ट्रेशन आपका होगा, टेंथ में आपका एग्जाम होगा 2025 में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको कलर फोटोग्राफ, आपको एक फ़ोटो यहाँ पे डालना है। आपको वाइट बैकग्राउंड फ़ोटो नहीं होना चाहिए, वाइट बैकग्राउंड छोड़ के ब्लू में आप यहाँ पे फ़ोटो एक लगा दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फ़ोटो के नीचे आपको सिग्नेचर ऑफ स्टूडेंट, आप अपना साइन दोस्तों यहाँ पे कर दीजिएगा, जो भी आप यहाँ पे साइन करते हैं, जैसे कि इंग्लिश, हिंदी, ठीक है, उर्दू, जो भी आप सिग्नेचर यहाँ पे करते हैं आप यहाँ पे साइन कर दीजिएगा, क्योंकि यही सिग्नेचर आपके एडमिट कार्ड में आएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिग्नेचर अच्छे से करना है, इसी बॉक्स में करना है, ठीक है, इसी बॉक्स में करके आपको अच्छे से लिख देना है, एक फ़ोटो यहाँ पे लगा देना है, ठीक है, ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए पहला नंबर पर आता है कैटेगरी। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, कैटेगरी में आपको समझना है, मैं आपको एक एक डिटेल्स में बताऊंगा। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, वीडियो को आपको भगाना नहीं है। वीडियो अगर आप भगाते हैं तो आपको मिस हो जाएगा एक भी पॉइंट, तो आप गलत FORM भर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आता है कैटेगरी। तो कैटेगरी में दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको रेगुलर, ओके, एक मिलता है आपको प्राइवेट। तो आपको क्या करना है, अगर आप क्लास वन से लेकर क्लास एट तक के किसी भी <clears throat> सरकारी स्कूल में पढ़ते हुए आ रहे हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रेगुलर पे टिक करना है, ठीक है, रेगुलर पे टिक करना है। अगर आप डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन करवाते हैं या फिर किसी अदर प्राइवेट स्कूल से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाते हैं आके, वो भी Bihar Board में, तो आपको यहाँ पे प्राइवेट सेक्शन करना होगा, ठीक है। अगर पहला हो गया, दूसरा हम दोस्तों स्कूल कोड, आपको यहाँ पे क्या करना है, स्कूल कोड डालना है। तो आपको स्कूल कोड कहाँ से मिल जाएगा, तो अगर आपको स्कूल कोड आपको पता नहीं है तो आप अपने स्कूल में जाके अपने हेडमास्टर से, अपने टीचर से दोस्तों पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आपको स्कूल कोड यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे ये जो बॉक्स दिख रहा है आपको, इस बॉक्स में आपको अपना स्कूल कोड डाल देना है, ठीक है। ये दूसरा हो गया। अब चलिए तीसरा में मैं बताता हूँ तीसरा कैसे लिखना है। यहाँ पे स्कूल नेम, तो आपको स्कूल नेम अपना आपको इंग्लिश में यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। सारे कैपिटल लेटर में यहाँ पे फिल करिएगा, स्मॉल लेटर में फिल नहीं करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी बॉक्स दिए गए हैं सभी को आपको कैपिटल लेटर में भरना है। आपको कैसे यहाँ पे भरना है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि दोस्तों मेरा स्कूल का नाम है, मान लो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। मेरा स्कूल का नाम है उर्दू मध्य विद्यालय शेखपुरा, ओके। तो आपको क्या करना है, पहले आपको यू लिखना है, आर डी उर्दू लिख लेना है। उर्दू आपको ये एक टाइटल बन गया। तो उर्दू लिखने के बाद आपको एक बॉक्स को छोड़ देना है, फिर आपको विद्यालय लिखना है एक बॉक्स। जैसे कि मैंने उर्दू यहाँ पर लिखा है U R D U Urdu, ठीक है, यहाँ तक लिखा गया। मैं इस बॉक्स को छोड़ दूंगा। एक बॉक्स को छोड़ने के बाद मैं यहाँ पे विद्यालय लिखूंगा, ठीक है। विद्यालय लिखा गया इस बॉक्स में। तो फिर मैं क्या करूँगा, एक बॉक्स को छोड़ के यहाँ पे शेखपुरा लिख दूंगा। तो मेरा एक एक बॉक्स को छोड़ के लिखना है। अगर आपका स्कूल का नाम एक ही टाइटल में है, सिर्फ मान लीजिए आपका स्कूल का नाम उत्क्रमित है तो आपको सिर्फ एक ही टाइटल हो गया। जैसे कि मेरा स्कूल का नाम है उर्दू विद्यालय शेखपुरा, तो मैं उर्दू लिखूंगा। उर्दू लिखने के बाद एक बॉक्स को छोड़ दूंगा, जहाँ तक उर्दू लिखा गया एक बॉक्स में, उसके बाद दूसरा बॉक्स में छोड़ दूंगा। फिर ए, मतलब एक पहला बॉक्स छोड़ने के बाद मैं दूसरे बॉक्स से स्टार्ट करूँगा लिखना शेखपुरा, ठीक है। इस टाइप से आपको भरना है। तो आप ये दोनों कॉलम में भर सकते हैं। आपको पहला कॉलम में भरना, अगर आपका स्कूल का नाम बहुत बड़ा है तो आप लिखते लिखते यहाँ पे सेकंड में भी कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले ये पहले वाले बॉक्स में भरना है, जहाँ तक होता है आपको भर देना अपना स्कूल के नाम। ये समझ में आ गया। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए चार नंबर पे क्या आता है। चार नंबर में आता है दोस्तों विद्यार्थी का नाम हिंदी में। आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना नाम हिंदी में लिख देना है, ठीक है। आपको दोस्तों लिखना कैसे, आप अपने अपने आधार कार्ड के हिसाब से लिखिएगा। जो भी आपके आधार कार्ड में फिलअप किया गया है, अच्छे से किया हुआ है, आपका नाम पता जो भी सही आपके आधार कार्ड में है, तो आप अपने आधार कार्ड में ही यहाँ पे अनुसार यहाँ पे हिंदी में नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए हम थोड़ा सा नीचे जाते हैं, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर करता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो चलिए मैं यहाँ पे हिंदी तक दोस्तों हो गया हूँ। अब देखिए यहाँ पे क्या आता है, चार नंबर बॉक्स में ही आपको आएगा पहले। ये मैंने आपको हिंदी वाला दोस्तों बता दिया हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे स्टूडेंट नेम इंग्लिश, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इस बॉक्स में आपको अपना नाम लिख देना। नाम कैसे लिखना है, मैं फॉर एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि मेरा नाम तबरेज़ है, तो मैं यहाँ पे T A B R E Z Tabrez लिख दिया हूँ। मान लीजिए मेरा नाम तबरेज़ आलम खान जो भी रहे, तो मान लीजिए मेरा नाम तबरेज़ खान है, तो मैं यहाँ पे T A B R E Z Tabrez लिख दिया हूँ। एक कॉलम को छोड़ दूंगा। अब मैं यहाँ पे आलम लिख दूंगा, खान लिख दूंगा, जो भी आपका लास्ट में सबटाइटल, या फिर मान लीजिए एमडी आपका नाम है, एमडी रेहान आलम मान लीजिए, तो आपको एमडी इसमें लिखना है, एक कॉलम को छोड़ देना है, फिर आपको रेहान लिखना है, एक कॉलम को छोड़ देना है, फिर आपको आलम लिखना है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे कि मान लीजिए राहुल कुमार आपका नाम है, तो आपको R A H U Rahul लिख देना है, एक बॉक्स को छोड़कर राहुल कुमार लिख देना है। इस टाइप से आपको यहाँ पे इंग्लिश में अपना नाम आधार कार्ड के अनुसार आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। पाँच नंबर में मैं आता हूँ, यहाँ पे पाँच नंबर में आपको हो गया माता का नाम, आपका जो भी आपका अपना अम्मी के नाम है इस बॉक्स में आपको हिंदी में यहाँ पे लिख देना है, ओके। फिर आपको मदर नेम इन इंग्लिश, आपको अपना अम्मी के नाम इंग्लिश में लिख देना है। जैसे कि मैंने आपको बताया एक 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 कॉलम छोड़ के लिखना है, तो आपको सेम सेम लिखना है। जैसे कि मान लीजिए आपको अम्मी के नाम है रीता देवी, तो आपको आर आई टी ए, तो रीता हो गया, एक बॉक्स को छोड़ देना है, फिर आपको देवी लिख देना है। तो यहाँ पे अपना रीता देवी यहाँ पे एक बॉक्स छोड़ के लिख दीजिएगा, ठीक है। आर आई टी ए, तो रीता हो गया, एक बॉक्स को छोड़िएगा, देवी लिख दीजिएगा। इस टाइप से आपको भरना है। अब मैं यहाँ पे छः नंबर पे आता हूँ, पिता का नाम हिंदी में। देख पा रहे हैं यहाँ पे पिता का नाम हिंदी में, तो आप अपना जो भी अब्बू का नाम होता है, पिता का नाम होता है, आप अपना फादर्स नेम जो भी होते हैं आपको यहाँ पे हिंदी में लिखना है, ठीक है। उसके बाद फादर्स नेम इन इंग्लिश, जैसे कि मैंने आपको फॉर एग्जांपल दिया अम्मी के नाम लिखने के लिए, तो आपको यहाँ पे भी ऐसे भरना है, ठीक है। मान लीजिए आपको अब्बू का नाम है रेहान आलम नाम है, ठीक है, आपका अब्बू का नाम, तो आपको क्या करना, R E H A N Rehan लिख दिए, आपको एक बॉक्स छोड़कर आलम लिख देना, यानी कि रेहान, रेहान आलम यहाँ पे हो जाएगा, ओके। तो सात नंबर में मैं आता हूँ। सात नंबर में आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यानी कि आपको अपना जन्म तिथि जानना है। जो भी आपके आधार कार्ड पे जन्म तिथि आपको लिखा हुआ होगा, आपको यहाँ पे जन्म तिथि आपको यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे आपको एक भी बॉक्स को छोड़ना नहीं है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ है एक एक दो हज़ार छः, तो आपको जीरो एक जीरो एक दो हज़ार छः लिख देना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आठ नंबर में मैं आता हूँ। आठ नंबर में क्या बता रहे हैं यहाँ पे जेंडर, यानी कि आप लड़का हैं या लड़की। अगर आप लड़का हैं तो आपको मेल पे टिक कर देना है, या ऐसे अगर आप फीमेल है तो आपको फीमेल पे टिक करना है। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देखिए नौ नंबर, नौ नंबर में आपको क्या करना है, यहाँ पे इंडियन कर देना। अगर आप अदर कंट्री से हैं तो आपके यहाँ पे अदर कर देना, ओके। तो आप, मैं जाहिर सी बात है कि आप इंडियन ही हैं, तो आपको यहाँ पे इंडियन पे इस वाले बॉक्स में टिक करना है। चलिए अब हम दस नंबर वाले बॉक्स में जाता हूँ। दस नंबर में क्या है, कास्ट कैटेगरी, आप कौन सा जाति से बिलोंग करते हैं। मान लीजिए अगर आप खान हैं, मलिक हैं, या फिर सैयद हैं, या फिर सिंह हैं, तो आपको जनरल वाले पे टिक करना है। अगर आप अंसारी हैं, दर्जी हैं, ठीक है, तो आपको ईबीसी पे टिक करना है, ओके, ईबीसी पे। अगर आप उससे भी थोड़ा मतलब यादव जी हैं तो आपको बीसी पे टिक करना है, ठीक है। अगर आप उससे भी हरजन हैं जो भी आता है तो एस सी एस टी में वो आते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। मान लीजिए मैं खान हूँ तो मैं यहाँ पे जनरल पे टिक कर दूंगा, ठीक है। मान लीजिए आप अंसारी हैं, दर्जी हैं, तो आपको ए बी सी पे टिक कर देना, ओके।
मैं ग्यारह नंबर पे आता हूँ, डिफरेंटली एबल यहाँ पे पूछ रहे हैं, यानी कि आप विकलांग हैं। अगर आप विकलांग हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है। देखो यहाँ पे लिख रहा है ना ग्यारह नंबर में डिफरेंटली एबिलेड, अगर आप विकलांग हैं तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। और किस चीज़ से विकलांग है, जैसे कि मान लीजिए आपका पैर टूटा हुआ है तो आपको यहाँ पे लिख देना है, जो भी आपका पैर टूटा हुआ है तो आपको यहाँ पे इंग्लिश में लिख देना है। अगर आप विकलांग नहीं है तो आपको यहाँ पे नो पे टिक कर देना। ओके, अब मैं बारह नंबर पे आता हूँ। बारह नंबर में आता है रिलीजन, आप हिंदू हैं या मुसलमान। तो अगर आप हिंदू हैं हिंदू पे टिक करिएगा, मुसलमान है तो मुसलमान पे टिक करिएगा, सिख है तो सिख पे टिक करिएगा, जैन है तो जैन पे टिक करिएगा। जो भी आप यहाँ पढ़ते हैं, मान लीजिए मैं मुसलमान हूँ तो मैं यहाँ पे मुस्लिम पे टिक कर दूंगा। ओके, इस टाइप से। अब मैं तेरह नंबर पे जाता हूँ, एरिया, यानी कि दोस्तों यहाँ पे एरिया पूछ रहा है आप शहरी क्षेत्र से हैं या फिर गांव क्षेत्र से हैं। अगर आप गांव क्षेत्र से पढ़ते हैं तो आपको यहाँ पे जो लिख रहा है ना रूरल, इस वाले बॉक्स में टिक लगा देना। अगर आप शहरी क्षेत्र शहरी क्षेत्र से पढ़ते हैं तो आपको यहाँ पे अर्बन पे टिक करना। ओके, चौदह नंबर में आता है मैरिटल स्टेटस, अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको मैरिड करना, अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो आपको यहाँ पे अनमैरिड पे टिक कर देना है। ओके, पंद्रह नंबर में मैं आता हूँ। पंद्रह नंबर में पूछ रहा है मोबाइल नंबर, तो आपको मोबाइल नंबर इस वाले बॉक्स में डाल देना है, ठीक है, इस वाले बॉक्स में। तो उम्मीद है कि यहाँ यहाँ तक आप समझ गए होंगे, समझ गए होंगे। तो चलिए हम थोड़ा सा नीचे नीचे से ऊपर करते हैं और भी सोलह नंबर में क्या यहाँ पे पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पर दोस्तों आपको समझना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे वीडियो से आपको भगाना नहीं है। देखिए सोलह नंबर में, ठीक है, यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा। मैं आपको यहाँ पे मैं पूरा पढ़ रखा हूँ तो आपको मैं पढ़ के नहीं बता सकता हूँ, मतलब वीडियो से लंबा हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या करना है आपको, अगर आपके पास आधार कार्ड है, ओके, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना आधार नंबर डाल देना है, ठीक है, अपना आधार नंबर यहाँ पे डाल देना है। अगर आपका आधार कार्ड नहीं बना हुआ है तो आपको इस वाले बॉक्स में आधार कार्ड तो डालेंगे ही नहीं, क्योंकि आपका आधार कार्ड नहीं बना हुआ तो आप आधार नंबर डाल नहीं सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना है, जिसका भी आधार कार्ड नहीं बना हुआ है वो सिर्फ यहाँ पे ऊपर में सिग्नेचर कर देंगे, यानी कि साइन कर देंगे। और जिसका आधार कार्ड बना हुआ है यहाँ पे सिर्फ वो आधार नंबर डालेंगे और नीचे में सिग्नेचर नहीं करेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा। सीधा सीधी बात है, जिसका आधार कार्ड बना हुआ है सिर्फ वो आधार नंबर यहाँ पे डालेंगे, नीचे में साइन नहीं करेंगे। जिसका आधार कार्ड बना हुआ नहीं है वो सिर्फ यहाँ पे नीचे में साइन करेंगे। ओके, समझ में आ गया। अगर समझ में नहीं आता तो आप हमारे comment बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। ठीक है, चलिए मैं थोड़ा सा नीचे करता हूँ और क्या पूछ रहा है, मैं सेकंड पेज पे आता हूँ। सेकंड पेज में दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको क्या भरना है, ईमेल आईडी भरना है यहाँ पे।
आप क्या कीजिएगा, आप अपने आधार कार्ड के अनुसार एक एक ईमेल आईडी बना लीजिएगा। जो आपका आधार कार्ड में नाम है उसी के अनुसार सेम सेम स्पेलिंग के साथ आप एक अपना ईमेल आईडी यहाँ पे बना लीजिएगा और उसका आईडी पासवर्ड अपने पास रखिएगा ताकि फ्यूचर में काम आए। तो अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दीजिएगा जितना भी बड़ा होता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे उन्नीस नंबर में एड्रेस, आपको एड्रेस यहाँ पे भरना है, यहाँ पे भरना है एड्रेस, ठीक है। आपको एड्रेस कैसे भरना है देखो मैं बताता हूँ। मान लीजिए मेरा गांव है छोटा शेखपुरा, तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे करना है भी आई विलेज यहाँ पे लिख देना है, ओके, विलेज लिख देना है। मैं गांव क्षेत्र से हूँ तो मैं यहाँ पे विलेज लिख दूंगा और एक बॉक्स को छोड़ दूंगा। फिर मैं लिखूंगा यहाँ पे छोटा, फिर एक बॉक्स छोड़ दूंगा, फिर मैं लिखूंगा यहाँ पे शेखपुरा। तो आप इस टाइप से अपने गांव का नाम लिख दीजिएगा, ठीक है, जो भी आपका आता है। एक एक बॉक्स छोड़ के लिखना, अगर टाइटल बन रहा ना, एक एक टाइटल बन रहा है तो आपको एक एक बॉक्स छोड़ के लिखना है। मान लीजिए मेरा घर है नरहट नवादा, तो मैं यहाँ पर नरहट लिखूंगा, एक कॉलम छोड़ूंगा, नवादा लिख दूंगा। इस टाइप से आपको पूरा है पिन कोड, पोस्ट ऑफिस वगैरह सब भर देना है। मैं पिन कोड जो लिख रहा हूँ ना, देखो पिन कोड, पिन कोड यहाँ पे भर देना, जो भी आपका गांव का पिन कोड पड़ता है, ओके। यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर, आपके पास जो भी पासबुक है आप अपने बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा, देख के अच्छे से फिल करिएगा ऊपर में। फिर आपको यहाँ पे पूछता है इक्कीस नंबर में I F S C code, आपका जो भी पासबुक है उसमें I F S C code लिखा हुआ रहेगा, आपको I F S C code यहाँ पे डाल देना है, ओके। फिर बैच नंबर में मैं आता हूँ, बैच नंबर में नेम ऑफ द बैंक, आपका कौन सा बैंक मतलब बैंक में खाता है, यानी कि मान लीजिए आपका इंडियन बैंक है, एस बी आई बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया है, जो भी आपका बैंक का नाम है यहाँ पे डाल दीजिएगा, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे तेईस नंबर में पूछ रहा है to identification mark of candidate, यानी कि दोस्तों आपके शरीर में कहीं पे भी कट फट का निशान है, हाथ में है या फिर तिल वगैरह है कहीं भी शरीर में, तो आपको यहाँ पे एक मार्क लिख देना है। जैसे कि मान लीजिए मेरा उंगली में तिल है तो मैं यहाँ पे इंग्लिश में लिख दूंगा, ठीक है, a mole on the left finger, ठीक है, इस टाइप से लिख देना है आपको। जो भी अगर कट रहा है, मान लीजिए हेड कट है, तो जो भी आपका यहाँ पे लिख दे, अगर कोई भी कहीं भी कट भी नहीं है तो आपको यहाँ पे नो कर देना है। दो आपको दो लिखना है, दो लिखना है, ठीक है। अगर आपके पास एक ही मार्क है आपके बॉडी में तो एक ही लिखना, बाकी दो नीचे में नो कर देना। अगर आपके बॉडी में कहीं पे भी कुछ भी नहीं है, आप फ्रेश हैं, कहीं भी कटा हुआ नहीं है, तिल का निशान भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में नो लिख देना है, इसमें भी नो नो लिख देना है, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए मैं थोड़ा सा नीचे से ऊपर करता हूँ, ठीक है। मैंने आपको तेईस तक बता दिया हूँ, चलिए मैं थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, यहाँ पे आपका तेईस तक मैंने कर दिया हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए चौबीस नंबर, आपको ये समझना ज़रूरी है, ओके। ये जो दिख रहा है ना चौबीस number subject subject sorry subject of red, ठीक है, आपको यहाँ पे ध्यान से समझना है यहाँ, ठीक है, यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है। यहाँ पे अगर आप गड़बड़ कर दे तो आपको दोस्तों पूरा गड़बड़ हो जाएगा। ये आपको चौबीस नंबर सब्जेक्ट जब आप लीजिएगा तो आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट लेना है मैं आपको बताता हूँ। देखो ये जो सबसे पहले दोस्तों ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया, ठीक है। ये तीन आपको कंपलसरी सिलेक्ट करना ही करना है।
तो पहला में दोस्तों क्या आता है, अगर आप हिंदू हैं तो सबसे पहले आप हिंदी सिलेक्ट करिएगा। मैं ये पहले हिंदू के लिए बता रहा हूँ, अगर आप हिंदू हैं तो हिंदी सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिर आपका संस्कृत हो गया, ओके, फिर आपका मैथ हो गया, फिर साइंस हो गया, फिर सोशल साइंस हो गया, फिर आपका इंग्लिश हो गया, ठीक है। ये आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, इसके बगल में टिक लगा देना है, ऐसे टिक लगा देना है, ओके। अब दोस्तों मान लीजिए आप मुसलमान हैं तो आपको क्या करना है, देखो मैं बताता हूँ। अगर आप मुसलमान हैं तो आप यहाँ पे सबसे पहले उर्दू सिलेक्ट करिएगा, फिर आपको ये ये वाला हिंदी सिलेक्ट करना है, जो लिख रहा है ना एच आई एन और यहाँ पे एन एल एच। अगर आप मुसलमान हैं तो आपको एन एल एच वाला के बगल में यहाँ पे टिक कर देना है, ओके। ऐसे यहाँ पे टिक कर देना है, यहाँ पे टिक कर देना है। उसके बाद math, science, social science, English, ठीक है, आपको ऐसे सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जो लिख रहा है ना, ये फोर्थ नंबर पे ये ऑप्शनल है, ठीक है। ये जो लिख रहा है ना मैथ, अरबी, कॉमर्स, ये आपको ऑप्शनल है, यानी कि आप ये सब्जेक्ट के अलावा देखो मैं यहाँ पे बताता हूँ, ये जो सब्जेक्ट आप लिए हैं यहाँ पे उर्दू, ठीक है, हिंदी, बाकी मैथ, सोशल साइंस, ये जो सब्जेक्ट लिए हैं इसके अलावा भी अगर आप लेना चाहते हैं, यानी कि एक्स्ट्रा में, एक्स्ट्रा में, ठीक है, ऑप्शनल मतलब होता है एक्स्ट्रा, ठीक है। तो अगर आप ये सब्जेक्ट जैसे कि पाँच छः सब्जेक्ट ले लिए, उर्दू, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, छः सब्जेक्ट ले लिए। अगर आप एक्स्ट्रा में लेना चाहते हैं सब्जेक्ट को तो आप इसको यहाँ पे सिलेक्ट करिएगा, यानी कि आप मान लीजिए इकोनॉमिक्स आप एक्स्ट्रा लेना चाहते हो तो यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि आप एक्स्ट्रा सब्जेक्ट ना लें, ताकि बहुत से स्टूडेंट क्या होते हैं यहाँ पे गलती से इकोनॉमिक्स में भी टिक मार देते हैं और लास्ट में क्या होते हैं उसको एग्जाम इसको भी देना पड़ जाता है। तो आपको अगर आप इसे मतलब ऑप्शनल सब्जेक्ट लेते हैं और इसका एग्जाम में अगर फेल हो जाते हैं आप, तो आप सभी सब्जेक्ट में फेल हो जाएंगे। तो मैं बताना चाहता हूँ ज़्यादातर जितने भी स्टूडेंट है अभी है नाइन्टी परसेंट सभी यहाँ पे पाँच छः ही सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं। आपको यहाँ पे मैं चाहते हैं अगर आप ज़्यादा पढ़ने मतलब पढ़ने में तेज़ हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे लेने तो मतलब मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि आप टिक अपने हिसाब से ही करें, ठीक है, जो आपको समझ में आता है। जैसे मैं बता दिया हूँ आपको पांच सब्जेक्ट छः सब्जेक्ट बस ऊपर वाला ही टिक करना है, बाकी आपको यहाँ पे छोड़ देना है। लोग यहाँ पे गलती से फॉर्म भरने में यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं, तो मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ नीचे वाले सब्जेक्ट मतलब सिलेक्ट ना करें, बाकी ऊपर जो मैं बताया हूँ यहाँ पे उर्दू, ठीक है, मुसलमान के लिए, और एन एल एच मुसलमान के लिए, math, science, social science, English, और हिंदू के लिए Hindi, Sanskrit, math, science, social science, English, ये सिलेक्ट करना है। नीचे आपको छोड़ देना है, ठीक है। ये सब जो दिख रहा है ना इकोनॉमिक्स वगैरह, ये सब छोड़ देना है, ठीक है। अब चलिए मैं नीचे बताता हूँ नीचे में क्या है। नीचे देखिए पच्चीस नंबर में क्या बोल रहा है, मैं थोड़ा सा नीचे नीचे से ऊपर करता हूँ फॉर्म को ताकि आपको समझ में आए। देखो 25 नंबर में आपको क्या करना है, यहाँ पे 25 नंबर में आपको ये यहाँ पे पढ़ लेना है, जो भी आपको अगर ये सब आता है, इसके ये जो लिख रहा है ना नीचे सिक्योरिटी इलेक्ट्रॉनिक ब्यूटिशियन, ये सब आपको छोड़ देना है, ठीक है, ये सब भरना नहीं, ठीक है। मैं इसके बारे में बात ही नहीं करूँगा ताकि आप समझ में मतलब कन्फ्यूजन ना हो। आपको इसको 25 नंबर बॉक्स को ये सब जो दिख रहा है ना इसको ये सब छोड़ देना, ओके, ये सबको आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। यहाँ आप देखिए क्या लिख रहा है, सिग्नेचर ऑफ पेरेंट गार्जियन, अपने माता पिता या फिर बड़े भाई का यहाँ पे साइन करा दीजिएगा। स्टूडेंट सिग्नेचर इन हिंदी, आप यहाँ पे हिंदी में साइन करिएगा, जैसे आप साइन करते हैं हिंदी में करिएगा। स्टूडेंट सिग्नेचर इन इंग्लिश, आप यहाँ पे इंग्लिश में अपना साइन करिएगा जैसे आप इंग्लिश में करते हैं। अब चलिए हम थोड़ा सा नीचे जाते हैं, यहाँ पे क्या लिख रहा है देखो, यहाँ पे principal, okay, signature and seal of principal, यानी कि पूरा FORM भरने के बाद आप अपने प्रिंसिपल को यहाँ पे जमा दीजिएगा जाके ये FORM को, ठीक है। सभी FORM मतलब फिल करने के बाद, सारा बॉक्स भरने के बाद, आधार कार्ड वगैरह जो भी होता है अपना डॉक्यूमेंट्स जो भी आपको मांगते हैं प्रिंसिपल, आप उसके साथ अटैच करके यहाँ पे प्रिंसिपल को अपना जमा करिएगा। प्रिंसिपल जो आपको होते हैं यहाँ पे सिग्नेचर और सील लगाएंगे, उसके बाद अपने पास रख लेंगे, ठीक है। तो आप कुछ इस तरीके से FORM को भर सकते हैं। अगर किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन होता है आपको FORM भरने में तो आप हमारे comment बॉक्स में पूछिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इस FORM के बारे में। अगर कुछ भी कहीं से भी आपको लगता है कि यहाँ पे मुझे समझ में नहीं आ रहा तो मैं आपको कमेंट्स में, मुझे आप कमेंट्स कीजिए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी FORM को अच्छे से भर, भर सके, ठीक है।